Hello everyone, welcome to the study concept. Madhya Pradesh constable के एग्जाम्स की भर्ती जैसे कि आपको मालूम है चालू हो गई हैं, उसके फॉर्म भरना चालू हो गए हैं। तो उसी बेसिस पे मैं लगातार ये Madhya Pradesh Constable के जो पिछले वर्षों में जो पेपर हुए हैं 2012 से लेके 2016 के बीच में, उन सभी पेपर्स में जो जीके का पार्ट है उसका पूरा एनालिसिस लेके आया हूँ। और हर वीडियो में मैं पर्टिकुलर शिफ्ट का वाइज पेपर का एनालिसिस कर रहा हूँ। और इसमें मैं 19वां ये पार्ट है और इसमें 1 अगस्त 2016 का ये पेपर है। 2016 में ये 1 अगस्त को हुआ था ये पेपर, और 1 अगस्त का ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है जिसमें कि मैं इसका पूरा एनालिसिस लेके आया हूँ। टोटल इसमें 20 क्वेश्चन पूछे गए थे जीके के, तो पूरा जीके का पार्ट मैंने इसमें कवर किया है। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। और साथ ही साथ में लगातार मेरी इस सीरीज से बने रहने के लिए मेरा चैनल Study Concept सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन लगातार मिलेंगे। ध्यान रखिएगा, ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आपको सब्सक्राइब करना है, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन पूरी तरीके से मिल पाएंगे। ठीक है, इसी के साथ में मैं MPPSC, MP constable तो ये चल ही रहा है, MPPSC, साथ ही साथ में मध्य प्रदेश जीके और कंप्यूटर जीके, इन सभी पर मैं वीडियोस लगातार ला रहा हूँ। हर रोज़ इस पे वीडियो मेरे YouTube channel पर डाले जा रहे हैं, तो लगातार आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। लगातार मेरा चैनल को अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो चलिए शुरू करता हूं मैं ये वीडियो, जिसमें कि मैंने अगले 20 क्वेश्चंस 16 अगस्त 2016 में 1 अगस्त का फर्स्ट शिफ्ट का ये वीडियो मैंने इसमें कंप्लीट उसका एनालिसिस रखा है। ये आ गया पहला क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद गुजरात में विकसित किया गया पहला बंदरगाह कौन सा है? भारत जब आज़ाद हो गया था 1947 में, then उसके बाद में पहला बंदरगाह विकसित किया गया था वो कौन सा है? कांडला, कच्छ, मरमा गोवा या फिर पारादीप। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कांडला। ये कांडला बंदरगाह सबसे पहले विकसित किया गया था और इसकी स्थापना की गई थी 1950 में। और ये कहाँ पर है? ये गुजरात में है, गुजरात में है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन, भारत में IRDA को नियंत्रित करता है, किस चीज को नियंत्रित करता है? बैंक व्यवसाय को, बीमा व्यवसाय को, पूंजीगत व्यवसाय को या फिर शेयर की जन मुद्रा को। यानी कि बैंक बिजनेस, बीमा का जो बिजनेस होता है, ठीक है ना, या फिर कोई कैपिटल वाला जो बिजनेस होता है, या फिर शेयर ट्रेडिंग होता है, उसको ये पूरा का पूरा कंट्रोल करता है। तो इसका सही उत्तर है बीमा व्यवसाय। ठीक है ना, बीमा का जो बिजनेस होता है इंश्योरेंस सेक्टर का, उसके लिए कंट्रोल करता है ये IRDA। ठीक है ना, और इसका फुल फॉर्म क्या है IRDA का? Insurance regulatory Development Authority, ठीक है। तो this is the full form, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, तीसरा क्वेश्चन है, सांची के पुरातत्व संग्रहालय का मुख्य आकर्षण क्या है? मौर्य काल की कलाकृतियां, बिरला संग्रहालय भोपाल, मूर्तियां, टेराकोटा और चित्र, या फिर मौर्य काल की सिंह राजधानी, सिंह जो कि राजधानी का एक अशोक स्तंभ है। बताइए इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है डी, मौर्य काल में जो राजधानी में अशोक स्तंभ बना है वो इस संग्रहालय का मुख्य आकर्षण है, ठीक है। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, भारत में बाघों की सबसे बड़ी और घनी आबादी वाला जो अभ्यारण्य है या फिर राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य भी बोलते हैं, ठीक है ना, तो वो कौन सा है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ अभ्यारण्य, वन विहार या फिर पन्ना अभ्यारण्य। तो इसका सही उत्तर क्या है? देखिए अभ्यारण्य तो कोई नहीं है यहाँ पर, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है ये, ठीक है ना। क्वेश्चन को करेक्ट कीजिए, कई बार क्वेश्चंस गलत प्रिंट भी हो जाते हैं। तो ये बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है और पन्ना अभ्यारण्य, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो इसमें जो बाघों की आबादी के लिए सबसे अधिक घनत्व वाली जो उद्यान है वो कौन सा है? तो वो है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना। और ये है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश की उमरिया जिले में है, क्लियर है, और जो कि शहडोल संभाग में आता है, ठीक है। सबसे अधिक अगर बाघों का घनत्व, बाघ यानी कि टाइगर, टाइगर का की डेंसिटी है तो वो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, और यहीं पे वाइट टाइगर भी यहीं पे मिले हैं, ठीक है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित हाफिज अली खान के प्रसिद्ध पुत्र का नाम बताएं। हाफिज अली खान है जिनको कि पद्म भूषण से पुरस्कार मिला है, तो उनके पुत्र का नाम क्या है? अमजद अली खान, हरिप्रसाद चौरसिया, शिव कुमार शर्मा या फिर जाकिर हुसैन। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अमजद अली खान। पद्म भूषण से सम्मानित हैं हाफिज अली खान, उनके पुत्र का नाम है अमजद अली खान। और ये क्या बजाते हैं? सरोद, ये आपको याद रखिएगा, सरोद वादक हैं ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, सुंदर वन बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल, आसाम, सिक्किम या फिर झारखंड। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पश्चिम बंगाल। जो सुंदरवन बाघ अभ्यारण्य है वो पश्चिम बंगाल में है, जिसको कि सुंदरवन डेल्टा भी बोलते हैं, ठीक है ना, सुंदरवन डेल्टा।
ये डेल्टा है क्योंकि यहाँ यहीं से इस वन के अंदर से ही गंगा नदी डेल्टा का निर्माण करती है और वहीं से बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में। क्लियर हो गया? तो this is the fact, है ना। और ये पूरे के पूरे जो पश्चिम बंगाल का दक्षिणी भाग है, ठीक है ना, वहां पर ये सुंदरवन डेल्टा का क्षेत्र जो है वही अभ्यारण्य और सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय उद्यान ये नेशनल पार्क है, ठीक है ना। अभ्यारण्य तो है ये सबसे पहले, और उसके बाद में ये नेशनल पार्क है और एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र बनाया है और यहाँ पर मैंग्रोव से बने हुए जंगलों से घिरा हुआ है। मैंग्रोव, ये जरूर याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है यहाँ पर, ठीक है ना। मैंग्रोव से बने हुए, मैंग्रोव एक प्रजाति की एक पेड़ है ये, जो कि पानी के अंदर उगता है, ठीक है ना। उससे घिरा हुआ पूरा जंगल है और पानी के अंदर में पूरा दलदल है और उसमें ये पेड़ उगता है, ठीक है। और यहीं पर रॉयल बंगाल टाइगर, ठीक है ना, रॉयल बंगाल टाइगर के नाम से जानते हैं इनको, जो टाइगर यहाँ मिलते हैं उनको रॉयल बंगाल टाइगर के नाम से जानते हैं, वो यहाँ पर इस अभ्यारण्य में रहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, भारतीय बैंक के नोटों पर जो भाषा पैनल पर इनमें से कौन सी भाषा को नहीं दर्शाया गया है? आपने अगर नोट देखी हो, करेंसी देखी हो, इंडियन करेंसी, तो उसमें एक बॉक्स में पूरी की पूरी अलग अलग लैंग्वेज लिखी हुई है, ठीक है ना। तो उनमें कौन सी भाषा इसमें से नहीं शामिल की गई है? भोजपुरी, बंगाली, उर्दू या फिर तमिल। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो सही उत्तर है भोजपुरी। ये भाषा करेंसी पर नहीं प्रिंट है, ठीक है। बाकी की सारी भाषा बंगाली, उर्दू, तमिल ये सब प्रिंट है। टोटल कितनी भाषा इसमें प्रिंट होती हैं? 15 भाषा, 15 भाषा यहाँ पर लिखी हुई होती हैं, ठीक है ना। कौन कौन सी भाषा होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? HS Kapadia, KG Balakrishnan, Hiralal J Kania या फिर MP Shastri. तो इसका सही उत्तर कौन है? पहले मुख्य न्यायाधीश प्रथम भारत के कौन रहे? तो इसका सही उत्तर है Hiralal J Kania. This is the correct answer, ठीक है। सिंगल लाइन फैक्ट्स हैं, स्टैटिक हैं, ये क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं, आपको बिल्कुल याद रखना है। पूरा वर्ल्ड, पूरा इंडिया का जीके, इंडिया का current affairs कहीं से भी पूछ सकते हैं। ये 20 क्वेश्चन आते हैं, 20 से लेके 22 क्वेश्चन, कभी 22 क्वेश्चन, कभी 20 क्वेश्चन, इस तरीके से हर शिफ्ट में आते हैं। तो आपको उस तरीके से इसको कंप्लीट करना है।
दोस्तों, आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Unacademy के बारे में। Unacademy लेकर आया है आपके लिए एक Free Plan जिसमें कि आपको MP के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलेगा और साथ ही साथ में आपको मिलेगा 500 से ज़्यादा free live classes every week with the doubt clearing, ठीक है ना। Free weekly mock test, free live quiz जो कि 20,000 से ज़्यादा रहेंगी और साथ ही साथ में आपको मिलेंगे 20 फ्री लाइव क्विजेस। इस Free Plan को अनलॉक करने के लिए, एक्सेस करने के लिए आज ही डाउनलोड करें Unacademy का ऐप और मेरा जो रेफरल कोड है HARDYALKUSHWAHA, उसको यूज करें और इस Free Plan को अनलॉक करें। क्या आप अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए एक मॉक टेस्ट ढूंढ रहे हैं? तो Unacademy आपके लिए लेके आया है MPPSC prelims full length test, जिसमें आपको मिलेंगे live mock test and access मिलेगा 20 से ज्यादा फुल लेंथ टेस्ट, जो भी मॉक टेस्ट हैं उनका, जो कि पिछले महीने ही लाए हुए हैं। और यही नहीं, टॉप 3 जो रैंकर्स होंगे उनको मिलेगा Unacademy का 1 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन प्लान। तो आज ही अपनी जीत की तैयारी दर्ज करें Unacademy के साथ। आइए अब जान लेते हैं Unacademy के प्लस बैचेस के बारे में, जो आपकी हर जरूरत के लिए एकदम परफेक्ट हैं। जी हाँ, अब Unacademy के साथ आप अपने प्रिपरेशंस की जरूरत के हिसाब से अपने बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी MPPSC prelims 2020 के लिए सिलेक्शन पक्की कर सकते हैं। ये सारे बैचेस बहुत ही जल्दी शुरू हो रहे हैं। आप अपनी प्रिपरेशन में जहां भी हैं आपको बहुत ही ज्यादा मदद करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं इन सभी सब्सक्रिप्शंस के बारे में और इन सभी बैचेस के बारे में। जो भी विद्यार्थी प्रीलिम्स 2020 क्लियर करना चाहते हैं, ध्यान से सुने। आपकी तैयारी के लिए Unacademy लेकर आया है 60 डेज का crash course with MCQ series practice के लिए। थ्योरी लाइव रिवीजन दिन में और सब्जेक्ट वाइज जो लाइव MCQ series है वो रात में होगी। और साथ ही साथ में आपको टॉप एडुकेटर्स के द्वारा लाइव कोर्स और PDF notes भी मिलेगा और उसके साथ में आपको मिलेगा 20 से ज्यादा full length test with live test paper analysis on every weekend. ये बैच स्टार्ट हो चुका है 14 जनवरी को, तो आज ही जाकर इनरोल करें और अपनी तैयारी को पक्की करें। क्या आपका थ्योरी का रिवीजन हो गया है और आपको सब्जेक्ट वाइज MCQ का रिवीजन चाहिए? तो आपके लिए Unacademy लेके आया है 60 days revision batch course through subject wise MCQ series. इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज MCQ series का रिवीजन होगा और हर क्लास के बाद में आपको इसके नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। यह बैच भी स्टार्ट हो चुका है 14 जनवरी से, तो ज्वाइन करने में बिल्कुल भी देरी ना करें। और इसका जो लिंक है वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। क्या आप MPPSC की तैयारी शुरू कर रहे हैं और डेडिकेटेड गाइडेंस चाहते हैं? तो मैं आपके लिए foundation batch for MPPSC prelims and mains के लिए रिकमेंड करूंगा, जो कि स्टार्ट हो रहा है 19 जनवरी से। ये 10 मंथ का कोर्स है। इसमें आपको मिलेगी live classes with top educators, साथ ही साथ आपको मिलेगा PDF revision notes और वीकली मेगा क्विज। इस कोर्स का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप अपने सपने साकार करें Unacademy के साथ में। क्या आप अपना रिवीजन अपनी स्पीड में चाहते हैं और रिवीजन आपका पहले से चल रहा है, तो आप अपने रिवीजन के लिए रिकॉर्डेड रिवीजन बैच ज्वाइन करें। संपूर्ण ज्ञान में आपको सारे रिकॉर्डेड रिवीजन सेशन मिलेंगे, जहां आपको आपके पेस के हिसाब से आप पढ़ सकते हैं और साथ में आपका डाउट भी आप क्लियर कर सकते हैं। और संकल्प बैच में आपको मिलेगा डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग आपके रिवीजन को बूस्ट करने के लिए। रिवीजन is very important, तो आज ही इस बैच को ज्वाइन करें और एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको पूरा एक्सेस मिल जाएगा। जिन लोगों ने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है उन सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई। अब अपनी मेंस की तैयारी में बिल्कुल चूक ना करें। आप लोगों के लिए Unacademy लेके आया है स्वप्न पूर्ति बैच, जिसमें कि आपको 35 दिनों में MPPSC mains की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी with dedicated answer writing practice के साथ में। तो आज ही अपनी सफलता की सीढ़ी को एक कदम और आगे बढ़ाएं Unacademy के साथ में। Unacademy के सब्सक्रिप्शन के लिए बस आपको प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और इसमें अपना जो गोल है MPPSC and vyapam choose करना है और प्ले प्लस सब्सक्रिप्शन में जाकर आप मन चाहे जो भी कोर्सेस हैं उसमें आप एनरोल करें और गेट सब्सक्रिप्शन का जो बटन है उसको आपको क्लिक करना है। इंस्टेंट 10% का फीस में डिस्काउंट पाने के लिए मेरा रेफरल कोड HARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में रेड कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, उसको आपको एंटर करना है। तो देर किस बात की है दोस्तों, आज ही डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और MPPSC and vyapam को क्रैक करने के लिए तैयार हो जाइए। Let's crack it. अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, कोहिरा बांध कहाँ पर स्थित है? यहाँ स्थित है पूछा है, तो कहाँ पर है? कैमूर जिला, शिवपुरी, रीवा या फिर धार। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो इसका उत्तर है कैमूर जिला। कैमूर जिला UP. This is the correct answer. ये यूपी में है और वहां पर स्थित है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद किसने अपनी सामंत उपाधि छोड़ दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर, जिन्ना, सीवी रमन या फिर एसपी सिन्हा। तो कौन है इसका सही आंसर बताइए, which one is the correct answer 10वें का? तो 10वें का सही आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने जब जलियांवाला बाग का जो नरसंहार हुआ था उस समय इन्होंने अपनी जो सर की उपाधि थी, ठीक है ना, वो वापस दे दी थी।
और ये जो नरसंहार हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? जलियांवाला बाग कहाँ पर है ये? तो ये है अमृतसर में, ये आपको पता होना चाहिए, अमृतसर पंजाब में है ये। और ये जलियांवाला बाग की जो डेट है ये है 13 अप्रैल, 13 अप्रैल 1919 में ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और इस समय जो अंग्रेजी जनरल डायर था उसने ये गोलियां दागी थी और कम से कम 1000 से ज़्यादा लोगों की यहाँ पर मृत्यु हो गई थी और 1500 से अधिक लोग यहाँ पर घायल हुए थे। ठीक है, तो this is the all fact about that particular question. अगला क्वेश्चन आ गया, पंचतंत्र इनके द्वारा लिखा गया था, विष्णु शर्मा, कालिदास, तुलसीदास या फिर रन्ना। तो इसका सही उत्तर क्या है? उसका सही उत्तर है विष्णु शर्मा। विष्णु शर्मा जी के द्वारा पंचतंत्र लिखी गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, मध्य प्रदेश में अपेक्षाकृत जो नया जिला है वो निम्नलिखित में से कौन सा है? रीवा, मुरैना, अनूपपुर या फिर देवास। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है? तो सही उत्तर है अनूपपुर। अनूपपुर जिला है जो कि सबसे नया जिला है, जिसको कि 2003 में बनाया गया था। किससे? शहडोल से अलग किया था इसे, ठीक है ना। शहडोल जो जिला है उससे इसको अलग किया गया था और उसके बाद में अनूपपुर जिला बनाया गया था। और यहीं से नर्मदा नदी, जो नर्मदा नदी है वो यहीं से निकली है, ठीक है ना। नर्मदा नदी का उद्गम यहीं से अमरकंटक की पहाड़ियों से हुआ है, ठीक है। बाकी के सब जिले जो भी हैं ये पुराने जिले हैं, ठीक है ना। 1956 में जब ये गठन हुआ था तभी के जिले हैं ये, चाहे वो रीवा हो, मुरैना हो या फिर देवास हो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, प्रधानमंत्री को खालिस्तान का सदस्य होना आवश्यक है। यहाँ सदस्य आएगा तो बताइए कौन सा, लोकसभा, राज्यसभा, संसद के किसी भी सदन का या फिर किसी भी राज्य विधानमंडल का। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका है सी आंसर करेक्ट, ठीक है ना। संसद के किसी भी एक सदन का प्रधानमंत्री को सदस्य होना आवश्यक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में जैन समुदाय के अल्पसंख्यकों को दर्जा दिया गया? तो कौन सी सरकार है? ये 2016 का current affairs है, याद रखिएगा, ये current affairs में आ रहा है ये क्वेश्चन। 2016 में ये पेपर हुए थे तो उससे पहले की का ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो उस समय ही एक राज्य सरकार ने जैन समुदायों को अल्पसंख्यक का दर्जा दिया था। तो कौन सी राज्य सरकार थी? मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तराखंड या फिर गुजरात। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है गुजरात। गुजरात ने ये अल्पसंख्यकों को माइनॉरिटी, ठीक है ना, अल्पसंख्यकों का दर्जा दिया गया था। और यहाँ पर जो गुजरात में जनसंख्या थी अल्पसंख्यकों में, ठीक है ना, वो थी 0.959%। पूरे गुजरात की जनसंख्या में इतने ही जैन समुदाय वहां पर रहते थे, ठीक है।
और इसको अगर कैलकुलेट किया जाए पूरी गुजरात की संख्या में, फिगर में, तो 5 लाख समथिंग थी, 5,80,000 के आसपास ये जनसंख्या है जो कि गुजरात में निवास करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये बुक्स पर है, विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन है? नंदन नीलकणी, डॉक्टर APJ Abdul Kalam, Khushwant Singh या गुरचरण दास। तो इसका सही उत्तर बिल्कुल बता पाएंगे आप, डॉक्टर APJ Abdul Kalam. बहुत ही पॉपुलर बुक है ये विंग्स ऑफ फायर, और अपने भारत के पूर्व राष्ट्रपति और एक महान साइंटिस्ट, इसरो साइंटिस्ट, जिन्होंने की पृथ्वी मिसाइल बनाई, ठीक है ना। भारत के सच्चे देशभक्त APJ Abdul Kalam जी ने विंग्स ऑफ फायर के ये लेखक हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया, चंबल नदी के आर पार 4 बांधों में पहला था। तो पहली बात तो चंबल नदी पे 4 बांध कौन कौन से हैं? 3 बांध तो मैंने बिल्कुल इंपॉर्टेंट अभी मुझे जानकारी है, 3 बांध हैं। तो ये क्वेश्चंस में यहाँ पर अपन 3 कर सकते हैं। 3 बांधों में पहला था, कौन था, कौन सा है इसमें? इंदिरा सागर, गांधी सागर, जवाहर सागर या फिर राणा प्रताप। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो सही उत्तर है गांधी सागर बांध। चंबल नदी का सबसे पहला बांध है ये, और ये कहाँ पर है? सिचुएटेड मध्य प्रदेश में। और कहाँ पर है मध्य प्रदेश में? ये है मंदसौर में, मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित गांधी सागर बांध। और ये 1948 और 49 के बीच में इसकी शुरुआत की गई थी और 1954 में ये बनकर तैयार हो गया था। मध्य प्रदेश का सबसे पहला बांध है ये गांधी सागर बांध, ठीक है ना। और ये चंबल नदी पे बना है। चंबल नदी जो कि टोटल 960 किलोमीटर रन करती है और यमुना नदी में जाके मिलती है ये, ठीक है। और उसके बाद में ये भी बांध दोनों नीचे के जो दिए हुए हैं ये भी चंबल नदी पर हैं। तो इसमें सबसे पहला बांध तो गांधी सागर बांध है, उसके बाद में आता है राणा प्रताप सागर बांध जो कि है कहाँ? कोटा में, राजस्थान में है। और तीसरा है जवाहर सागर बांध जो कि है चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। तो this is the correct fact जो मैंने आपको बताया, याद रखना। ये तीनों बांध चंबल नदी पर बने हैं, एक मध्य प्रदेश में है गांधी सागर और दोनों राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन आ गया, 2015 में अंतर्राष्ट्रीय मेधा के लिए जवाहरलाल नेहरू अवार्ड किसको नवाजा गया? जवाहरलाल नेहरू के अवार्ड से किसको नवाजा गया था? सुल्तान कासुब बिन को, बंगारी मथाई को, एंजेला मार्केल को या फिर रॉबर्ट मुगाबे को। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो सही आंसर है Robert Mugabe. This is the correct answer.
अगला क्वेश्चन आ गया, आर के नारायण की कहानियों में कौन सा एक काल्पनिक स्थान प्रयोग किया जाता है? मालगुड़ी, नालगुरी, मालगुरी या फिर नालगुड़ी। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? इसका सही उत्तर है मालगुड़ी। जो मालगुड़ी है ये एक काल्पनिक एक स्थान है जिसको कि आर के नारायण की एक कहानी है। एक सीरियल टीवी पर भी आ चुका है, दूरदर्शन पर। बहुत ही स्टार्टिंग में जब दूरदर्शन की शुरुआत हुई थी 1982 में इंडिया में, उस समय ये सीरियल आता था मालगुड़ी डेज के नाम पर, मालगुड़ीज डेज, ठीक है ना। और ये आर के नारायण की लिखी हुई कहानियां हैं और बहुत ही बहुत ही अच्छा सीरियल था, बहुत ही अच्छी किरदार थे इसमें। तो ये एक काल्पनिक स्थान इसमें इन्होंने प्रयोग किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया 19वां, निम्न में से भारत के किस राज्य में केवल 2 जिले हैं? पश्चिम बंगाल, सिक्किम, गोवा या फिर उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर कौन सा है? तो इसका आंसर है सी, गोवा। जो गोवा राज्य है उसमें सिर्फ 2 ही जिले हैं, बहुत छोटा सा है, ठीक है ना। भारत के पश्चिम में स्थित है ये, ठीक है, और बहुत छोटा सा स्टेट है जिसमें कि 2 ही जिले हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया 20वां, और आरक्षक के एग्जाम्स की 2016 का जो <clears throat> 1 अगस्त का पेपर है उसके फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है ये, ठीक है ना। उसका ये आखिरी क्वेश्चन है। फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछे गए थे पूरे 20, और इसमें पूछा है राजस्थान से वह पहली स्मारक कौन सी है जो यूनेस्को के विश्व धरोहर की सूची में शामिल है? बताइए कौन सा है इसका आंसर? बिरला नक्षत्रालय, विजय स्तंभ, ताजमहल या फिर जंतर मंतर। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है जंतर मंतर, जो कि यूनेस्को में शामिल है, ठीक है ना, और राजस्थान की ये पहली स्मारक है, ठीक है। ये जंतर मंतर किसने बनवाई थी और कहाँ पर है ये? ये जंतर मंतर है जयपुर में। जयपुर राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर, वहां पर स्थित है ये जंतर मंतर। और इसको सवाई जयसिंह ने इसको बनवाया था, ठीक है। और कब बनवाया था? 1724 से लेके 1734 के बीच में इसको बनवाया गया था, ठीक है। और इस वेधशाला में, जो जंतर मंतर वेधशाला है, इसमें टोटल 14 यंत्र लगे हैं। कभी आप जयपुर जाएं तब आप इसको जरूर देखें, ठीक है, जंतर मंतर को।
ठीक है ना। ये जो जंतर मंतर है यहाँ पे एक समय मापक की मापने की घड़ी भी है, ठीक है ना, इसलिए इसको जंतर मंतर भी बोलते हैं। और ग्रहों की भी भविष्यवाणी ये करता है। तो very important and very historical place, ठीक है। तो ये थे पूरे के पूरे 20 क्वेश्चंस जो कि 16 अगस्त 2016 1 अगस्त की फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था। पेपर का एनालिसिस आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक भी करें और साथ में शेयर भी करें, जिससे कि अन्य स्टूडेंट्स जो कि आरक्षक के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनको भी इनका पूरा एनालिसिस मिल सके। लगातार देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Study Concept को ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। मैं आरक्षक के एग्जाम के साथ साथ MPPSC की भी MCQ series लाने वाला हूं, अभी बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी उसकी भी सीरीज। और साथ ही साथ में Madhya Pradesh GK की सीरीज चल रही है और कंप्यूटर जीके की भी सीरीज चल रही है। तो ये 4 वीडियो लगातार अब आपको मिलने वाले हैं हर रोज़। तो आप लगातार मेरे चैनल को साथ बने रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। तो मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं, अगला वीडियो लेके फिर आपके सामने हाजिर होऊंगा। जय हिंद, जय भारत।